अभिजीत जसरोटिया जी कहते हैं अफजल गुरु जो एक आतंकवादी घोषित किए गए थे उन्हें फांसी हुई, वो कहते हैं कत्ल हुआ है। तो क्या ऐसी बातें भाजपा के नेताओं को के मुख बिंदु से निकलना?
देखिए, अभिजीत जी का वो भाषण मैंने भी सुना है। उन्होंने जिस संदर्भ में बात की उस संदर्भ में आगे पेश नहीं किया गया। उन्होंने ये कहा कि जो लोग ये नारा लगाते थे जेएनयू वाले कि हम अभी शर्मिंदा है, तेरे कातिल जिंदा है, उनको शर्म आनी चाहिए कि तुम उसकी सजा ए मौत को कातिल कत्ल कह रहे हो।
नहीं नहीं, उन्होंने कहा पंद्रह नंबर पर थी, पंद्रह से उठाकर उसे पहले नंबर पर फांसी दी गई। मैं कहता हूँ ये कत्ल है, मैं कहता हूँ ये कत्ल है।
नहीं, वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि
तो क्या कहेंगे जेएनयू के साथ ये उन्हीं की उस पर चल रहे हैं, नक्शे कदम पर चल रहे हैं।
मुझे लगता है मिस इंटरप्रिटेशन हुई है अपने।
हाँ, विपक्षी दलों के मुख से निकला होता तो आज आप भी लगता धरने पर होते, भारत माता का झंडा लेकर आप भी धरने पर होते, क्योंकि राष्ट्रवाद का राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद का राष्ट्रवाद का सर्टिफिकेट क्या सिर्फ भाजपा के नेताओं के पास?
नहीं, ऐसा नहीं है जी, यहाँ तो बड़ा कुछ विपक्ष, यहाँ तो हमने विपक्षियों के मुँह से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी सुने हुए हैं।
अगर उनकी जुबान फिसलती तो हो गया, मिस इंटरप्रिटेशन हो गया।
नहीं
अगर विपक्षी दल करेंगे आप लोग तो बवाल उठा देंगे, क्योंकि इस बार आप जो है ना, उन्होंने ये भी कह दिया अगर पांच के लेंगे तो हम तो गधे पर बैठेंगे।
नहीं, ऐसा नहीं है, अभी तरीके से हो चुका है। हम वो गधे पे
गधे को एम्बेसडर बना दिया, ब्रांड एम्बेसडर।
नहीं नहीं, वो Jinko gadho पे बैठने का शौक हो वो बैठने की तैयारी कर ले ना।
आप लोगों की टक्कर में गधा बन गया जी।
Jinko गधे पे बैठने का शौक है वो तैयारी कर ले अब, क्योंकि ये सुनिश्चित है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जम्मू कश्मीर में बनने वाली है और 50 प्लस का स्लोगन ही नहीं है, 50 प्लस का टारगेट हम अचीव करने वाले हैं।
यहाँ से भाजपा से जो दुखी है या परेशान है वो जाकर आम आदमी पार्टी का दामन थाम रहे। क्या लगता नहीं पचास प्लस का लक्ष्य मुश्किल होने वाला है भाजपा के लिए?
देखिए, भाजपा से दुखी होकर तो कोई आम आदमी पार्टी में नहीं गया, पहली बार ये भी सुनिश्चित है। ना भारतीय जनता पार्टी का कोई समर्थक गया है, ना भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता गया है।
तो कौन गया? गरीब जनता गई है ना।
अधिकतम नहीं, अधिकतम वो लोग गए हैं जिनके पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं था और वो एक प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे थे, चाहे वो पूर्व विधायक रहे हों, चाहे वो अभी एडमिनिस्ट्रेटिव किसी जिम्मेवारी पे होंगे, क्योंकि उनके पास प्लेटफॉर्म कोई नहीं था और उनको लग रहा था कि हमें एक बनी बनाई स्टेज मिल रही है, इस पर चढ़ जाते हैं तो हो सकता है यही हमारी किश्ती को पार लगाएंगे।
प्रधानमंत्री का एक नारा था, कोई भी जनता देशवासी भूखा ना सोए। नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Dainik Shiv Times से, मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। दर्शकों, जिस तरह से बात करें कि प्रधानमंत्री ने ये कहा था कि कोई भी देशवासी या मेरे जनता का कोई भी व्यक्ति भूखा ना हो, उसी तरह से लगातार भारत सरकार की तरफ से प्रयास किए जा रहे हैं और जिस तरह से कोविड के चलते प्रधानमंत्री जी की तरफ से, भारत की सरकार की तरफ से लगातार प्रयास किए गए कि मुफ्त राशन बांटा जाए, वो स्कीम कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर में भी लागू हुई। इसी के चलते प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत जो कि गरीब जो बिलो पावर्टी लाइन परिवार उनको राशन भी वितरित किया गया। अब सब समाज जो सवाल जो हमारे तक इस समय आए, सवाल ये था कि बीपीएल से जो तल्लुक रखते हैं उन लोगों को जो कि राशन दिया गया, मुफ्त राशन दिया जा रहा है, क्योंकि बात करें तीन किलो आठ सौ ग्राम आटा और एक किलो चावल दिया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ बात करें जम्मू की, तो फिलहाल लगभग सत्ताईस लाख अस्सी हज़ार से भी ऊपर लोगों को अभी जम्मू की बात करें तो राशन वितरित किया गया।
अब इस समय Vikram Randhawa जी जो कन्वीनर हैं और इस, इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि बीपीएल में कौन से लोग फॉल करते हैं और एपीएल लोगों ने भी कहीं ना कहीं ये हमारे सवाल हमें हम तक लाया था, जो वो सवाल भी हमसे करेंगे कि आखिर एपीएल को क्यों इग्नोर किया गया। और एक सवाल ये भी रहता है कि बीपीएल में काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो फॉल नहीं करते, उसके बावजूद उन्होंने राशन कार्ड बनाए हुए हैं और वो राशन ले रहे हैं। विक्रम जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी शुक्रिया जी।
विक्रम जी, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत ये किस पर लागू होता है और ये राशन कहाँ कहाँ मिल रहा है? राशन कार्ड में अगर राशन डिपो राशन डिपो में जाते हैं, किस माध्यम से उनको ये मुफ्त का राशन मिला, ये सबसे पहले जानेंगे आप।
रश्मि जी, मार्च 2020 में हम सबको पता है कि कोरोना ने देश और दुनिया में दस्तक दी थी और उस वक्त आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जो देश की जनता को आग्रह किया था, क्योंकि हम लोग इस इस युग की पीढ़ी ने पहली बार वो टाइम देखा था। सौ साल पहले कहते 1919 में भी एक महामारी आई थी, तब लोग हम लोग तो कोई थे ही नहीं, लेकिन हम लोगों ने पहली बार वो फेस देखा कि लॉकडाउन भी होता है, घरों में बंद भी रखा जाता है, सख्ती भी की जाती है, फिर बाहर निकलना तो मास्क पहन के जाना है, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन रखना है, दुकानें सारी बंद होंगी। तो उस दौर के दौरान आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने 26 मार्च 2020 को एक योजना लॉन्च की थी, जिसका नाम था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। अब जब योजना लॉन्च की तो उसमें क्या देश की सारी जनता को इसकी ज़रूरत है कि नहीं है? अब केंद्र सरकार है, वहाँ थिंक टैंक एक बड़ा मजबूत होता है, तो उन्होंने देखा है कि लॉकडाउन के दौरान वो परिवार बिल्कुल उनकी ज़िंदगी थम गई थी जो दिन भर मेहनत करके अपने बच्चों के पालन पोषण का साधन जुटाते थे। कोई ऑटो चलाता है, कोई मेटाडोर का ड्राइवर है, कंडक्टर है, कोई ठेला लगाता है, कोई प्राइवेट सेक्टर में काम करता है, लिमिटेड सैलरी है। तो उस तरीके से लगा था कि वो बेचारे घरों में बैठ गए हैं। हालांकि बड़े संसाधन सामाजिक राजनीतिक पार्टियों ने भी देखा, हम लोग भी राशन देने जाते थे लोगों के घरों तक भी, आपको भूखा ना रहना पड़े, चलो बाकी संसाधन तो उपलब्ध नहीं करवा सकते लेकिन राशन तो दे सकते हैं ना। पर केंद्र सरकार ने एक बेहतरीन योजना लॉन्च की थी जिसमें 80 करोड़, हमारे देश की पॉपुलेशन तकरीबन 135 से 140 करोड़ हो चुकी है, 80 करोड़ वो आबादी है जो बिल्कुल डबल ए वाई में जो है अंत्योदय योजना में जो उसमें कवर होते हैं, बीपीएल या उससे बिल्कुल नीचे, जिनको बिल्कुल शायद एक समय का खाना जब मिलता है तो दूसरे समय के खाने की चिंता हो जाती है कि वो कहाँ से बंदोबस्त करना है। तो क्योंकि लॉकडाउन थे, ज़िंदगी थम चुकी थी, उन परिस्थितियों में प्रधानमंत्री जी ने ये जो योजना लॉन्च की, मुझे लगता है रश्मि जी के ये भारत ही नहीं दुनिया के अंदर <coughs> इकलौता ऐसा देश है यहाँ ऐसी कोई योजना किसी देश के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति ने लॉन्च की हो जहाँ पे गरीब को कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी भूखा रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और हर संभव प्रयास होगा कि वो और उसका बच्चे जो है वो भूखे ना सोएं।
विक्रम जी, एक सवाल आपसे ज़रूर करना चाहेंगे, हमारा सवाल नहीं है, जनता का सवाल, क्योंकि इस योजना के आप कन्वीनर हैं, कि लोगों की ये शिकायत है कि क्या आपको लगता है कि एपीएल को हर वो सुविधा मिल रही है और एपीएल इस सक्षम है कि उनको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं कोविड के चलते, यानी एपीएल का नाम अगर आ गया तो उन लोगों को किसी भी सुविधा का लाभ ना मिले। ये भी बड़ा, क्योंकि वो ये वो तबका है जो सफ़ेद पोश है, ना ही मांग सकता है ना ही अपनी कोई डिमांड करता है, तो कहीं ना कहीं ये तबका तबका भी काफ़ी सफ़र किया गया।
आप आप ठीक कह रहे हो कि ये समाज का हमारा हिस्सा है, इसमें कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन जब सरकार किसी तरीके की योजना लॉन्च करती है तो पहले उनकी कल्पना करती है जो बिल्कुल भी जिनकी समर्थता जो कम हो चुकी होती है। एपीएल में हम फॉर इंस्टेंस मान सकते हैं, रश्मि जी आप भी हो, मैं भी हूँ, शुभम जी भी हैं, हरिओम जी भी हैं, श्रेय जी भी हैं, हम होते हैं ना, हमें पता है कि हमारा भी बिजनेस रुक चुका है, परिवार की स्थिति थोड़ी सी कमज़ोर हुई है, लेकिन शायद हम मांग नहीं पाएंगे।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी। मांग नहीं पाए, बिल्कुल।
लेकिन हम देश के वो नागरिक हैं जो देश को देने में विश्वास रखते हैं, लेने में नहीं। मेरा देश है, मेरा क्या योगदान होना चाहिए? अरे भैया, कठिन परिस्थितियों से ये देश जूझ रहा है और
जी। पर विक्रम जी, खाना तो हर एक को चाहिए ना, पेट तो हर एक का भरना चाहिए ना, फिर फिर एपीएल एपीएल क्यों क्यों उनको उनके लिए भी कोई इस तरह की स्कीम नहीं लॉन्च?
बिल्कुल चाहिए, बिल्कुल चाहिए। मैं बता रहा हूँ ना, मुझे लगता है कि उसके लिए कहीं ना कहीं मेरे और आपके जैसे जो लोग हैं जो संसाधन जुटा सकते थे, हमने भी सहयोग किया है।
जी।
मुझे याद है कि कोविड के दौरान जब लॉकडाउन होता था तो हम राजनीतिक क्षेत्र के कार्यकर्ता होने ना आते थे, उन परिवारों तक जाते थे जो मांग नहीं सकते थे, उनको लगता था नहीं, पर हमें संदेशा आता था कि वो ऑटो चलाता है, उसकी स्थिति नाजुक है।
जी जी बिल्कुल। बिल्कुल। ये चीज बिल्कुल। बिल्कुल।
हम उसके घर में हमने गैस के सिलेंडर भी उपलब्ध कराए, हमने दवाइयाँ भी उपलब्ध कराई।
बिल्कुल।
हमने कई ऐसे परिवार थे जिनके कोविड के दौरान अगर आंखों की दिक्कत आई, चश्मा टूट गया, तो हमने चश्मा भी ठीक करा के पहुंचाया कि उसको लगना चाहिए कि हमारी कोई चिंता कर रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल विक्रम जी, हम फील्ड में जाते हैं, हम भी हमने भी काफ़ी ग्रामीण क्षेत्र की बात करें, शहरों की बात करें, काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो बीपीएल में नहीं आते पर उन्होंने बीपीएल राशन कार्ड बनाए हुए हैं। और कुछ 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 ऐसे, क्योंकि आपको नहीं लगता कि एक बार फिर से इन चीज़ों को रिवाइव किया जाए, इन पर फिर से नज़र सानी की जाए, क्योंकि जो इसमें काफ़ी ऐसे परिवार भी हैं जो डिजर्व करते हैं पर उनको मिलता नहीं राशन,
मुझे लगता है कि हाँ देखिए, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं, ये हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान में सरकार चाहे कोई भी हो, चलाकियाँ करने वाले बड़ी जल्दी आगे निकल जाते हैं।
तो उन पर नज़र कौन रखेगा?
आदरणीय प्रधानमंत्री जी बड़ी सूझबूझ के साथ देश को चला रहे हैं। जिन परिस्थितियों में उनको सत्ता मिली थी वो किसी से कोई छुपा नहीं है।
जी।
खास करके मैं कहूँगा 2004 से लेकर 14 के बीच का जो एक अंतराल का था, जिसमें एक म्यूट प्रधानमंत्री, एक मैडम द्वारा ऑपरेटेड देश को चलाया था, उन्होंने देश को बिल्कुल कर्जे के नीचे ला के रख दिया था।
जी। जी।
उस कर्जे से बाहर निकालना था। दुनिया के हर मुल्क के साथ आपके संबंध अच्छे करने थे। आज प्रधानमंत्री जी की कार्यप्रणाली को <clears throat> हिंदुस्तानी नहीं, दुनिया का हर जो शासक है वो भी सल्यूट कर रहा है।
जी।
रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध छिड़ता है, सिर्फ हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री की बदौलत जंग को हवा में रोक दिया जाता है क्योंकि हिंदुस्तानियों को सुरक्षित घर पहुंचाना है। बाईस हज़ार हिंदुस्तानी जो है वो सुरक्षित घर पहुंचा है। उस पर ये नहीं लेवल था कि वो हिंदू है या मुस्लिम है या सिख है या बौद्ध है या ईसाई है, वो हिंदुस्तानी था। उससे ये लेवल नहीं था कि वो मोदी को चाहता है कि नहीं चाहता है, वो हिंदुस्तानी था, उसको सुरक्षित पहुंचाने का प्रयास और उनको निःशुल्क घर तक पहुंचाया। क्या ये खर्चे सरकार के होते हैं ना? ये पैसा क्या हम में से किसी ने कोशिश की कि हम योगदान करें सरकार के अंदर, कि हम भी देते हैं ताकि ये सरकार का बोझ हल्का हो? फिर कोविड के दौरान
विक्रम विक्रम जी विक्रम जी भाजपा इस बार 50 प्लस का लक्ष्य लेकर चल रही है।
जी
वहीं दूसरी तरफ बात करें, महंगाई की मार से भी आम जनता जूझ रही है। कहीं ना कहीं आप भी जूझ रहे होंगे, आप बोल नहीं पा रहे होंगे, पर हम वो चीज़ बोल रहे हैं क्योंकि हर एक अगर बात करें कि व्यापारी वर्ग है वो परेशान है, आम नागरिक है वो परेशान, नेता कहीं आप जैसे लोग वो भी परेशान होंगे।
बिल्कुल।
हाँ, आपकी मजबूरी है कि आप बोल नहीं पाते होंगे, पर हम बोल रहे हैं क्योंकि जनता की आवाज़ है कि जिस तरह से पेट्रोल डीजल के दाम आसमान छू रहे हैं, प्रधानमंत्री जी ने घर घर गरीब लोगों के घर सिलेंडर तो पहुंचाए, पर सिलेंडर में गैस जो भरकर जिस पर वो खाना, जो मुफ्त का जो राशन प्रदान की वो बनाना है, वो बड़ी दिक्कत का कारण बन रहा है। आपको नहीं लगता कि 50 प्लस के लक्ष्य में ये सारी चीज़ें बाधा बनकर सामने आ सकती, क्योंकि बेरोजगारी दर में भी जम्मू कश्मीर नंबर वन पर आ रहा है और साथ ही साथ युवा आए दिन सड़कों पर हैं। डेली वेजरों ने साफ तौर पर कह दिया कि अगर हमारी इलेक्शन से पहले हमारी मांगों को पूरा नहीं किया गया तो हम एंटी बीजेपी चलेंगे। और वहीं दूसरी तरफ अगर कहेंगे होमगार्ड्स ने भी ये कह दिया, एनएचएम के लगातार जो हमारे बच्चे हैं, युवा हैं, वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के बाहर बैठे हैं। आपको नहीं लगता कि एक बड़ी बाधा, वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी का लगातार विस्तार हो रहा है और वहाँ पर लोग जुड़ रहे हैं, यहाँ से भाजपा से जो दुखी है या परेशान है वो जाकर आम आदमी पार्टी का दामन थाम रहे। क्या लगता नहीं पचास प्लस का लक्ष्य मुश्किल होने वाला है भाजपा के लिए?
देखिए, भाजपा से दुखी होके तो कोई आम आदमी पार्टी में नहीं गया, पहली बार ये भी सुनिश्चित है। ना भारतीय जनता पार्टी का कोई समर्थक गया है, ना भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता गया है।
तो कौन गया? गरीब जनता गई है ना।
अधिकतम नहीं, अधिकतम वो लोग गए हैं जिनके पास कोई प्लेटफॉर्म नहीं था और वो एक प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे थे, चाहे वो पूर्व विधायक रहे हों, चाहे वो अभी एडमिनिस्ट्रेटिव किसी जिम्मेवारी पे होंगे, क्योंकि उनके पास प्लेटफॉर्म कोई नहीं था और उनको लग रहा था कि हमें एक बनी बनाई स्टेज मिल रही है, इस पर चढ़ जाते हैं तो हो सकता है यही हमारी किश्ती को पार लगाएंगे। अलबत्ता महंगाई एक इशू है रश्मि जी, इस बात से हमें हमें इग्नोर नहीं करना होगा।
ये मानते हैं ना आप सब, तो बिल्कुल बिल्कुल।
<coughs> लेकिन रश्मि जी, देश के अंदर एक सौ पचासी करोड़ फ्री वैक्सीनेशन लगी है। मैं आज भी कहता हूँ, अगर आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नहीं होते, देश के अंदर सरकार कोई और होती, एक सौ पचासी करोड़ जो इंजेक्शन लगे ये हम हिंदुस्तानियों ने पैसे दे के लगवाने थे और हमने देने थे। जान सबको प्यारी होती है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री ने <clears throat> इस सबको फ्री जो है वैक्सीनेशन करवाई है। वो कांग्रेसियों ने भी करवाई, केजरीवाल के लोगों ने भी करवाई और हर पार्टी के लोगों ने करवाई। <coughs> मैं यकीनन कह सकता हूँ आपको रश्मि जी जो आंकड़ा आया है 185 करोड़ फ्री वैक्सीनेशन के लिए भारत सरकार का आठ खरब चुरंजा अरब सैतालीस करोड़ रुपए का खर्च हुआ है।
तो वो अब क्या खर्च जनता से प्राप्त कर रहे हैं महँगाई की मार देकर जनता को?
नहीं, वो वहाँ से नहीं पूरा होगा, लेकिन सरकार क्या करती है?
तो फिर फिर महँगाई क्यों महँगाई सिलेंडर गैस सिलेंडर है आपके घर में भी गृहिणी है वो भी वो भी कहीं ना कहीं आपको बोलती होंगी जैसे आपकी सरकार के होते ही सिलेंडर महँगा क्यों हो रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल। <coughs> मैं कहता हूँ, नहीं वो कुदरती बात है कि बात होती है, हम समझाते भी हैं उनको कि देश की सरकार जो है चिंता कर रही है अभी, क्योंकि कोविड से बड़ी मुश्किल से निजात मिली है, कोविड से।
उस समय आप क्या जवाब देते होंगे? ये ये जी जी। क्योंकि देखिए ना विक्रम जी जो मुफ़्त राशन दे रहे हैं जिस गरीब के घर अगर सिलेंडर दिया है तो वो उसको भरवाना भी तो है ना वो हज़ार के पार है तो पकाना भी तो राशन है ना।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
अगर पहले वो हज़ार रुपये का जुगाड़ करेगा कहीं से मांग के लाएगा दिहाड़ी लगाएगा हज़ार रुपया पहले जुगाड़ करेगा फिर वो मुफ़्त का राशन बनाएगा।
सुनिश्चित तौर पे चिंता का विषय है, लेकिन केंद्र सरकार इन पहलुओं से प्रभावित नहीं है, ऐसा नहीं है। उनको हर पहलू की चिंता है और हमारा एक बड़ा मजबूत थिंक टैंक जो है संगठन का भी और केंद्र सरकार का इन विषयों पे सोचता भी है। लेकिन अभी इंटरनेशनल प्राइस जो क्रूड ऑयल के जिस तरीके से शूटअप हुए हैं, रशिया और यूक्रेन के बीच की जंग के कारण हुआ है, तो ये कहीं ना कहीं इसको राइज मिलना था। लेकिन <clears throat> मैं आपको यकीन दिला सकता हूँ कि आने वाले दिनों पे इन चीज़ों पे भी अंकुश लगाया जाएगा, इन पे भी नियंत्रण किया जाएगा। अलबत्ता जो हमारे अध्यक्ष जी ने एक स्लोगन दिया है फिफ्टी प्लस का, उसको हम बड़ी गंभीरता से ले रहे हैं। और जो समाज के अंदर अगर कहीं रत्ती भर भी हमारे प्रति नेगेटिविटी अगर कहीं प्रयास भी होता है तो हम उसको नहीं बनने देंगे। Anti incumbency Bharatiya Janata party को कहीं बेयर नहीं करना पड़ा है। अभी पांच प्रदेशों में चुनाव हुआ है, चार वो स्टेटें में जहाँ हम सरकार में थे, <clears throat> महंगाई का दौर वहाँ से भी गुजरा है, कोविड से वो लोग भी जूझे हैं, लेकिन हम पुनः सरकार में आए हैं, विकास के बलबूते पे आए हैं, आइडियोलॉजी के बलबूते पे आए हैं। तो आने वाले दिनों में आप देखिएगा कि 50 प्लस का स्लोगन जो है हम अचीव करेंगे।
जो इतनी तादाद में आम आदमी पार्टी के साथ जुड़ रहे हैं वो भी तो केजरीवाल की आइडियोलॉजी के साथ जुड़ रहे हैं कहीं ना।
अब केजरीवाल की आइडियोलॉजी अभी इन लोगों ने सुनी समझी नहीं है ना।
एक तरफ़ मोदी लहर थी पहले इस बार केजरीवाल की लहर। आप क्या लगता है मोदी लहर और केजरीवाल लहर में टक्कर?
नहीं, वो वो ज़मीन आसमान का फर्क है। मोदी लहर जो है वो राष्ट्रवाद की लहर थी, वो राष्ट्रीयता की लहर थी, वो देश को एकजुट करने की लहर थी। केजरीवाल की लहर किसी से छुपी नहीं है। पंजाब में उन्होंने जिस तरीके से कुछ खालिस्तानियों के स्पॉन्सर होके तो उन चीज़ों को आगे बढ़ाया, वो किसी से छुपा नहीं है।
अगर अगर ऐसा होता फिर भारत सरकार सरकार क्यों उन किसानों की बात मांगते मानते?
नहीं नहीं, भारत सरकार ने नहीं नहीं नहीं, भारत सरकार ने केंद्र सरकार की जो जो फैसला लिया गुरु नानक देव जी के जन्म दिवस पे, वो आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बड़े विनम्र स्वभाव में देश के किसानों से निवेदन किया कि हमसे कहीं भूल हो गई, हम आपको समझा नहीं पाए।
अगर वाकई खालिस्तानियों की चाल हो। जी।
अब मैं आपको बताता हूँ ना, अब किसान क्या कर रहा है कि जो अपनी अब किसान की जो उपज है वो अच्छे दामों में मार्केट में बेच रहा है, उसको अच्छे दाम मिल रहे हैं। वही किसान जो पहले कहता था कि अडानी अडवाणी को जो है इसको हम पंजाब में डिपो नहीं बनाने देंगे, आज उन्हीं डिपो पे जाकर अच्छे दाम के ऊपर जो चीज़ दस रुपए की थी वो किसान तीस रुपए की बेच रहा है और किसान फल फूल रहा है।
वही वही जम्मू की बात करें तो नींबू भी अब ढाई तीन सौ के किलो के पीछे है।
अब सब्जी है,
आप कह रहे किसान का फायदा हो, और जो लोग गर्मी के दिनों में शिकंजी पीसते थे तो वो तो अब नींबू को दूर दूर से देखकर भागते हैं।
ऐसा नहीं है,
वो क्या करते हैं, आपको ऐसी शिकंजी का भी आएगा कि भाजपा की तरफ से घर घर में शिकंजी बांटी जाएगी, क्योंकि गर्मियों के दिन में आपको पता है गर्मी से बचने के लिए लोग पर पर आ, आ, पहली बार हिस्ट्री में इतना नींबू का रेट, सब्जी बीन्स का रेट, भिंडी का रेट, यानी खाएगा क्या इंसान?
नहीं ऐसा नहीं। देखो फल फल और सब्जी के दाम जो है ना, यही खाएंगे, यही खाएंगे, यही खाएंगे।
पकाना तो दूर, खाएगा क्या? अगर दूर दूर से कच्ची देखकर ही खा लेंगे, पेट भर लेंगे।
नहीं ऐसा नहीं, पका के खाएंगे, सब खाते हैं।
विक्रम जी, खाली पेट तो भजन भी नहीं होता, ये आपको भी जनता के पेट में अगर रोटी ना होगी।
नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होता है। ईश्वर को भी याद करेंगे तो वो कहते हैं पहले पेट पूजा।
बिल्कुल। आपने कहा हमारी जो भाजपा की राष्ट्रवादी सोच आइडियोलॉजी है, लोग जुड़े हैं और राष्ट्रवाद पर चलती है। एक आखिरी सवाल आपसे करेंगे, भाजपा के कई नेता हैं जिनकी जुबान फिसल जाती है, जिस तरह से अभी हाल ही में आप ही के नेता अभिजीत जसरोटिया जी कहते हैं अफजल गुरु जो एक आतंकवादी घोषित किए गए थे उन्हें फांसी हुई, वो कहते हैं कत्ल हुआ है। तो क्या ऐसी बातें भाजपा के नेताओं को के मुख बिंदु से निकलना?
देखिए अभिजीत जी का वो भाषण मैंने भी सुना है, उन्होंने जिस संदर्भ में बात की उस संदर्भ में आगे पेश नहीं किया गया।
जी।
उन्होंने ये कहा कि जो लोग ये नारा लगाते थे जेएनयू वाले कि हम अभी शर्मिंदा है, तेरे कातिल जिंदा है, उनको शर्म आनी चाहिए कि तुम उसकी सजा ए मौत को कातिल कत्ल कह रहे हो।
हाँ। नहीं नहीं, उन्होंने कहा पंद्रह नंबर पर थी, पंद्रह से उठाकर उसे पहले नंबर पर फांसी दी गई। मैं कहता हूँ ये कत्ल है, मैं कहता हूँ ये कत्ल है।
नहीं, वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि
तो क्या कहेंगे जेएनयू के साथ ये उन्हीं की उस पे चल रहे हैं, नक्शे कदम पर चल रहे हैं।
मुझे लगता है मिस इंटरप्रिटेशन हुई है।
हाँ,
अपने जसरोटिया जी बड़े सीरियस हमारे प्रवक्ता है और बड़े अच्छे तरीके से बात रखते हैं।
तो क्यों जुबान फिसल जाती है, क्यों जुबान?
जुबान नहीं फिसली है उन्होंने।
अगर यही बात विक्रम जी, यही बात अगर विपक्षी दलों के मुख से निकला होता तो आज आप भी लगता धरने पर होते, भारत माता का झंडा लेकर आप भी धरने पर होते, क्योंकि राष्ट्रवाद का राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद का राष्ट्रवाद का सर्टिफिकेट क्या सिर्फ भाजपा के नेताओं के पास?
नहीं ऐसा नहीं है जी, यहाँ तो बड़ा कुछ विपक्ष, यहाँ तो हमने विपक्षियों के मुँह से पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी सुने हुए हैं।
अगर उनकी जुबान फिसलती तो हो गया, मिस इंटरप्रिटेशन हो गया।
नहीं
अगर विपक्षी दल करेंगे आप लोग तो बवाल उठा देते हैं।
नहीं ऐसा नहीं है। अभिजीत जी ने, मैंने पूरा उनका दस बारह मिनट का वो भाषण सुना है।
तो क्यों फिर अपोलोजाइज क्यों नहीं किया अभिजीत ने? अपने अपने उसको क्यों पक्ष को अपने क्यों नहीं अपना स्पष्टीकरण दिया?
नहीं पर उन, उन, आप उनके संदर्भ में वो खुद ही बता सकते हैं ना।
आपने आपने आप, क्यों नहीं दिया रविंद्र रैना जी की तरफ से? क्यों अगर मिलेंगे हम तो पूछेंगे रविंद्र रैना जी से ये भी कि आपकी तरफ से कोई बयान क्यों नहीं आया?
पर मुझे जो मैंने जो सुना और समझा, मुझे ये लगा है कि उन्होंने जेएनयू में जो लोग नारे लगाते थे ना, उनके संदर्भ में वो बात कही है, उसको इंटरप्रेट कर दिया गया है।
सर ये ये आपकी इंटरप्रिटेशन है, जनता की नहीं। अभी राष्ट्र बजरंग दल की द्वारा भी राकेश बजरंगी ने धरना प्रदर्शन किया कि अगर हम पीडीपी के खिलाफ नारेबाजी कर सकते हैं, एनसी के खिलाफ, कांग्रेस के खिलाफ, तो हम भाजपा के खिलाफ भी मोर्चा खोल सकते हैं।
अगर इस पर जल्द से जल्द कार्रवाई नहीं हुई, क्योंकि आज लगभग पाँच छः दिन हो गए, कोई भी किसी नेता की तरफ से टिप्पणी नहीं आई, फिर राष्ट्रवाद का गुणगान करने वाले उनके मुख बिंदु से इस तरह की बात निकले तो जनता पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
कुदरती बात है, अगर कहीं कुछ गलत तो है तो उसकी तुष्टिकरण तो होना चाहिए।
जी बिल्कुल। तो क्या कहते हैं इस बार पचास प्लस का आंकड़ा होगा पार?
सुनिश्चित तौर पर हंड्रेड एंड वन परसेंट भारतीय जनता पार्टी का विस्तार हो चुका है।
आपका विस्तार या भाजपा की हार? क्योंकि जब 45 पर प्लस का आंकड़ा था तब आप 45 नहीं ले, पर आप 50 प्लस का आंकड़ा कर रहे हैं।
हमने कहा ना, भारतीय जनता पार्टी का संगठनात्मक विस्तार बहुत अच्छे तरीके से हो चुका है।
क्योंकि इस बार आप जो है ना, उन्होंने ये भी कह दिया अगर पांच के लेंगे तो हम तो गधे पर बैठेंगे, गधे को एम्बेसडर बना दिया, ब्रांड एम्बेसडर।
हम वो गधे पे नहीं नहीं, वो जिनको गधों में बैठने का शौक हो वो बैठने की तैयारी कर लेना, जिनको गधे में बैठने का शौक है वो तैयारी कर ले अब, क्योंकि ये सुनिश्चित है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार जम्मू कश्मीर में बनने वाली है और 50 प्लस का स्लोगन ही नहीं है, 50 प्लस का टारगेट हम अचीव करने वाले हैं।
आप लोगों की टक्कर में गधा बन गया। करेंगे जी, पूरे यकीन के साथ।
बिल्कुल हंड्रेड एंड वन परसेंट।
चलिए, ये समय पर निर्धारित है। धन्यवाद। ये थे हमारे साथ Vikram Randhawa जी, जी जहाँ पर आज हमने प्रधानमंत्री कल्याण, गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत इनसे जानकारी भी ली और ये भी सवाल किया जो हमारी जनता का ज़रूर सवाल होगा, कई बार हमसे बात भी की गई कि आप लोग बीपीएल के लिए तो राशन उनको मुफ्त में बांट रहे हैं, पर सवाल यह है जो एपीएल में आते फाल करते हैं वो तो सफ़ेद पोश लोग हैं, वो तो किसी से मांग भी नहीं सकते, वो ये भी नहीं कह सकते कि हमारे घर में दो वक्त की रोज़ी रोटी नहीं है, तो उनके लिए कौन सोचेगा? कोई ना कोई इस तरह की चीज़ें हम तक भी पहुंचती है, तभी हम भाजपा के नेताओं से बात करें, क्योंकि केंद्र में सरकार इनकी है। और साथ ही साथ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बीपीएल में फाल नहीं करते, अच्छे रसूखदार है, उसके बावजूद उनके कार्ड बीपीएल राशन कार्ड बने हैं और गरीबों का हक उन तक पहुंच रहा है। इस पर भी हम निवेदन करेंगे भाजपा के आला अधिकारियों से जो यहाँ पर मंत्रीगण है कि इस पर भी नज़र रखी जाए, एक बार फिर से सर्वे किया जाए जो वाकई। जी जी
मैं एक बात कहना चाहूँगा, जो आपने बीपीएल की बात कही है कि कुछ ऐसे लोग भी हैं जो है रसूखदार हैं और बीपीएल में उन लोगों ने अपना बना रखा है, तो एक बड़ा सा सरल सा तरीका है कि जो लोग बीपीएल में एक्चुअली कवर होते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए कि उनके घर के बाहर नेम प्लेट लगा दी जाए, उनका नाम लिख के, और ये लिखा जाए कि बीपीएल परिवार।
बिल्कुल, परिवार राशन कार्ड, बिल्कुल
ऑटोमेटिकली दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल
जो कोई रसूखदार बीपीएल का फायदा ले रहा है वो रातों रात अपना नाम कटवाएगा कि मेरी प्लेट मत लगाना।
नाम कटवाए, बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल
ये मैं ज़रूर चाहूँगा कि केंद्र सरकार को देश के अंदर ऐसी मुहिम छेड़नी चाहिए कि गलत व्यक्ति इस कैटेगरी में ना फॉल करे, अगर है तो या वो खुद कटवा दे, और अगर नहीं है तो वो बाहर हो जाए, और अदरवाइज जो एक्चुअल है उनके घर के बाहर सरकारी प्लेट लग जाए, उस पर सरकार का लोगो भी हो और उसका नाम लिखा जाए रमेश कुमार बीपीएल परिवार।
जी धन्यवाद। चलिए, इस बार भाजपा ने फिर से कहा कि 50 प्लस का लक्ष्य लेकर चले हैं और वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी कह रही है अगर भाजपा की पांच भी सीटें आई तो हम गधे पर बैठेंगे। और जिस तरह से Vikram Randhawa ने कुछ दिन पहले बाबा चंचल ने भी कहा कि आम आदमी पार्टी को कि गधे खरीदने की आप तैयारी कर लीजिए। अब ये तो जनता पर निर्भर है, जहां एक तरफ लगातार त्राही माम त्राही माम जनता जो महंगाई की मार से जूझ रही है, नींबू के दाम आसमान छू रहे हैं और गैस सिलेंडर की बात करें हज़ार प्लस हो गया, वही दूसरी तरफ पेट्रोल डीजल के दाम भी आसमान छू रहे हैं। अब लगता है जहां पर पुराने दिनों की कहा था कि पुराने दिन बुरे थे, अच्छे दिन आने वाले, लगता है पुराने दिन टांगे वाले फिर से शुरू आने वाले। एक दिन ऐसा भी आने वाला शायद होगा कि लोग अब टू व्हीलर फोर व्हीलर को छोड़कर फिर से वही टांगा चलना शुरू हो जाएगा। अब देखना यह कि 50 प्लस का लक्ष्य क्या जनता इस बार समर्थन देगी, क्योंकि जिस तरह से लगातार आम आदमी का भी विस्तार हो रहा है, अब देखना ये वो, वो विस्तार किस कदर भाजपा पर भारी पड़ने वाला है। एक तरफ मोदी की लहर थी, क्या आज भी वो लहर बरकरार है? क्योंकि लगातार युवा सड़कों पर है, आम जनता सड़कों पर है, चाहे हम डेली वेजर्स की बात करें, होम गार्ड्स की बात करें, एस की बात करें, नरेगा की बात करें, एनएचएम की बात करें और साथ ही साथ आंगनवाड़ी वर्कर की बात करें, तो लगातार उनका भी आह्वान है कि अगर इलेक्शन से पहले हमारे काम पूरे नहीं किए गए तो हम एंटी भाजपा मुहिम चलाएंगे। अपने कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, जुड़े रहिए ऐसे ही हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।